बिग बॉस के विजेता रह चुके सिधार शुकला का हार अटाक से निधन हो गया है अपसे कुछी दिर पहले ये खबर आई कि सिधार शुकला का हार अटाक से निधन हो गया है बिग बॉस के विजेता रह चुके हैं सिधार शुकला बालिका वधूर में भी आप इन्हें देख चुके होंगे 40 साल की उम्र में सिधार शुकला इस दुनिया को अलविदा कह गए है टीवी का जाना माना नाम जाना माना चेहरा और ये खबर बेहत हैरान कर दिने वाली इतनी कम उम्र में अर्पिता सिधार शुकला ने दुनिया को अलविदा कह दिया है और शायद इस वक्त जो ये खबर सुन रहा होगा नेहा उसे ये भरोसा करपाना बहुत मुश्किल हो रहा होगा कि वो सिधार शुकला जो अपसे थोड़ी दिन पहले भी जो OTT का बिक बॉस है उसमें नजर आये थे वो शैनास गिल के साथ इनके रिष्टे को लेकर काफी खबरें भी सामने आती रहती थी जिसको खुल कर कभी ने उस्वेकार नहीं किया लेकिन वहाँ पहुचे थे काफी मौज मस्ती वहाँ पर की लेकिन किसी को ये बात अभी एहसास इस बात का नहीं हो रहा होगा कि अब सिधार शुकला हम सब के बीश नहीं रहे हार्ट अटैक से उनका निधन हो आने है चालिस साल की उम्र में पुर्म अबनेता सिधार शुकला का रधन ये प्रात्मिक जानकाली जो मिल रही है उसके मताबिक दिल का दौरा पढ़ने से बिग बॉस विजेटा रह चुके सिधार शुकला का निधन हो गया है अमित त्यागी मेरे सयोगी से तमाम जानकाली के साथ जुड़ गया है अमित क्या खबर मिल रही है कब हुआ है ये और बेहर हैरान करने वाली खबर चालिज साल के उमर में सदार शुकला का निधन बेहर जहरानी वाली खबर पिछले साल सुषान सिंग राजपूत और इस साल सिधार शुकला लेकिन उसी मौत का जो हमें जो हॉस्पिटल अथार्टी निकूबर हॉस्पिटल जुह में उनकी स्वस्थ बॉड़ी है भी पुलीस आई है पंच नामे के लिए जहां तक हमें हॉस्पिटल के सुसरों ने बताया है कि उनकी मौत हार्ट इटक की वज़े से हुई है रात को वो बोली लेकर सोही थे उसके बाद उठे ही नहीं पुलीस आई गया जहां पर पता चला कि उनकी सांसे नहीं चल रही है और इस वक्त कूपर हॉस्पिटल में मै बने से नहीं को मामना पूटियू थे उसके बाद भूहां जहां पूज़े बोलारे इस बारे में अवह जानतारी जुटा रहे हैं इस बारे में लकान करण जोहर की फिल्मों में काम किया है करन जोहर की फिल्मों में काम किया है यह सारे सीरियल जैसे पालिका वज़ेगा